सिद्धिदात्री की पूजा विधि। नवरात्र के नौवें दिन सूर्योदय से पहले स्नान कर साफ और सुंदर वस्त्र धारण करें। सर्वप्रथम गणेश और कलश पूजन कर मां सिद्धिदात्री की पूजा प्रारंभ करें। माता को पंचामृत से स्नान करवाएं। फिर माता को नौ प्रकार के फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर, पान, सुपारी आदि अर्पित करें। इसके बाद मां सिद्धिदात्री की कथा का पाठ करें। अंत में आरती करें। हवन सामग्री: आम की लकड़ियां, कलीगंज, देवदार की जड़, बेल, नीम, पलाश का पौधा, बेर, आम की पत्ती और तना, चंदन का लकड़ी, गुल की छाल और पत्ती, पापल की छाल और तना, तिल, कपूर, अश्वगंधा की जड़, बहेड़ा का फल, लौंग, चावल, ब्राह्मी, मुलेठी, हर्रे, घी, शक्कर, जौ, गुगल, लोभान, इलायची, गाय के गोबर से बने उपले, सुपारी, पान, बताशा, घी, नारियल, लाल कपड़ा, कलावा, पूरी और खीर। हवन विधि। नवरात्र की नवमी तिथि को सबसे पहले विधिवत तरीके से मां दुर्गा के नौवें स्वरूप मां सिद्धिदात्री की पूजा कर लें। इसके बाद कलश की पूजा करें। इसके बाद आटे से रंगोली बनाएं। इस चौक पूर्णा कहते हैं। इसके ऊपर हवन कुंड रख दें। अब हवन शुरू करें। हवन कुंड में लकड़ी रखें और थोड़ा सा कपूर या घी डालकर जला दें। आसन पर बैठकर मंत्रों के साथ हवन आरंभ करें। जब हवन मंत्रों के साथ आहुति डाल दें। आपको किन किन मंत्रों के साथ आहुति डालनी वह जान लीजिए। हवन करते समय इन मंत्रों के साथ दें आहुति। ॐ आग्नेय नमः स्वाहा, ॐ गणेशाय नमः स्वाहा, ॐ गौर्याय नमः स्वाहा, ॐ नवग्रहाय नमः स्वाहा, ॐ दुर्गाय नमः स्वाहा, ॐ महाकालिकाय नमः स्वाहा, ॐ हनुमते नमः स्वाहा, ॐ भैरवाय नमः स्वाहा, ॐ कुलदेवताय नमः स्वाहा, ॐ न देवताय नमः स्वाहा, ॐ ब्रह्माय नमः स्वाहा, ॐ विष्णुवे नमः स्वाहा, ॐ शिवाय नमः स्वाहा, ॐ जयंती मंगलाकाली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवाधात्री स्वाहा, स्वधा नमस्तुति स्वाहा। ॐ ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमि सुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतव सवे ग्रह शांति करा भवन्तु स्वाहा। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवा महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः स्वाहा। ॐ शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्थार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। अब इसके बाद हवन में खीर का भोग डालें। फिर एक सूखा नारियल लें। इसके चारों ओर रक्षा सूत्र लपेट दें। इस पर घी मल लें। इस नारियल को हवन कुंड के बीच में रख दें। अंत में बची हुआ हवन धूप को ऊपर से डालकर इस मंत्र को बोले: ओम पूर्णमद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। यह भी पढ़िए सिद्धिदात्री पूजन टुडे।